मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊँची है, चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ठिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल बचनों को मन लगा करके प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर, कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों को, दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, हंसेंगे। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं। समुद्र सा तो कोई एक विरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर उमड़ पड़ता है। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पाएँगे और दुष्ट हँसी उड़ावेंगे। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही, मेरा हित ही होगा। मधुर कंठावली कोयल को कौवे तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपिये को हँसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हँसते हैं। जो ना तो कविता के रसक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए तो यह कविता सुखद हास्य रस का काम करेगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है और दूसरी मेरी बुद्धि भोली है, इसके यह हंसने योग्य ही है, हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्रीहर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरि हर में भेद की या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ और ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। नमस्कार व्यूअर्स, और आप सब लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मेरा रामचरितमानस का पाठ अवश्य देखते होंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कल तक हमने कहाँ तक पढ़ा था।
तो कल तक था कि सातों आवरणों को भेद कर जहाँ तक मेरी गति थी वहाँ तक मैं गया, पर वहाँ भी प्रभु की भुजा को देखकर मैं व्याकुल हो गया। जब मैं भयभीत हो गया तब मैंने आँखें मूंद ली, फिर आँखें खोलकर देखते ही अवधपुरी में पहुँच गया। मुझे देखकर श्री राम जी मुस्कुराने लगे। उन्हें, उनके हंसते ही मैं तुरंत उनके मुख में चला गया। हे पक्षीराज सुनिए, मैंने उनके पेट में बहुत से ब्रह्मांडों के समूह देखे। वहाँ उन ब्रह्मांडों में अनेकों विचित्र लोक थे जिनकी रचना एक से एक बढ़कर थी। करोड़ों ब्रह्मा जी और शिव शिव जी, अगणित तारागण, सूर्य और चंद्रमा, अगणित लोकपाल, यम और काल, अगणित विशाल पर्वत और भूमि, असंख्य समुद्र, नदी, तालाब और वन तथा और भी नाना प्रकार की सृष्टि का विस्तार देखा। देवता, मुनि, सिद्ध, नाग, मनुष्य, किन्नर और तथा चारों प्रकार के जड़ और चेतन जीव देखे, जो कभी न देखा था न सुना था और जो मन में मन में भी नहीं समा सकता था, अर्थात जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती थी, वही सब अद्भुत सृष्टि मैंने देखी। तब उसका किस प्रकार वर्णन किया जाए। मैं एक एक ब्रह्मांड में एक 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 सौ वर्ष तक रहा। इस प्रकार मैं अनेकों ब्रह्मांड देखता रहा। तो कल आ, कल तक हमने यहाँ तक जाना था। आ, अभी आ, मैं पाठ ये जो कर रही हूँ एक शुभ कार्य के लिए है, आ, मंदिर के लिए है। तो इसमें मैं चाहती हूँ आप लोग मेरा सहयोग कीजिए और मैं चाहती हूँ कि मैंने मैंने इसको सोच रही थी कि इसको बनवाने के लिए मैं सोचा है मैंने, तो आप लोग इसमें मेरा सहयोग कीजिए कि मैं इसको कर पाऊँ जो मैंने सोचा है। तो, तो पर पता नहीं मैं कर पाऊँगी नहीं कर पाऊँगी कि हो पाएगा नहीं अभी तक तो तो इसीलिए मैं आप लोगों को सहयोग चाहती हूँ चाहती हूँ कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि मैं इस कार्य को पूर्ण कर पाऊँ। तो उस मंदिर की मैं वीडियो डालती हूँ, आप लोग देखिए और मुझे बताएँ कि आपको मेरा पाठ कैसा लगता है। जो कमियाँ हों आप मुझे वो भी बताएँ, जो अच्छा लगता है आप मुझे वो भी बताएँ और कमियों को बताएँ कि उजागर करें, ज़्यादा से ज़्यादा उजागर करें ताकि मैं उसे सुधार पाऊँ। तो मंदिर की वीडियो आपने देखी, चलते हैं अब आज के पाठ पर। स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने इस कार्यक्रम रामचरितमानस के उत्तराखंड पाठ में।
लोक लोक प्रति भिन्न विधाता, भिन्न विष्णु शिव मनु दिशि त्राता। नर गंधर्व भूत वेताला, किन्नर निशिचर पशु खग व्याला। प्रत्येक लोक में विभिन्न भिन्न भिन्न ब्रह्मा भिन्न भिन्न विष्णु, शिव, मनु, दिक्पाल, मनुष्य, गंधर्व, भूत, वेताल, किन्नर, राक्षस, पशु, पक्षी और सब। देव धनुज गण नाना जाति, सकल जीव तह आन ही भांति। मही सही सागर सर गिरि नाना, सब प्रपंच तह आन ही आना। तथा नाना जाति के देवता एवं दैत्यगण थे, सभी जीव वहाँ दूसरे के प्रकार के थे। अनेक पृथ्वी, नदी, समुद्र, पहाड़, तालाब, पर्वत तथा सब सृष्टि वहाँ दूसरी ही दूसरी प्रकार की थी। अंडकोश प्रतिपति निज रूपा, देखो जिनस अनेक अनूपा। अवधपुरी प्रति भुवन निनारी, सरजु भिन्न भिन्न नर नारी। प्रत्येक ब्रह्मांड ब्रह्मांड में मैंने अपना रूप देखा तथा अनेकों अनु, अनुपम वस्तुएँ देखी। प्रत्येक भुवन में न्यारी ही अवधपुरी, भिन्न ही सरयू जी और भिन्न प्रकार के ही नर नारी थे। दशरथ कौसल्या सुनु ताता, विविध रूप भरतादिक भ्राता। प्रति ब्रह्मांड राम अवतारा, देखो बाल विनोद अपारा। हे तात सुनिए, दशरथ जी, कौशल्या जी और भरत जी आदि भाई भी भिन्न भिन्न रूपों के थे। मैं प्रत्येक ब्रह्मांड में राम अवतार और उनकी अपार बाल लीलाएँ देखता फिरता। भिन्न भिन्न मैं देख दीख सबु अति अति विचित्र हरिजान, अगणित भुवन फिरऊ प्रभु राम न देखऊ आन। हे हरिवाहन, मैंने सभी कुछ भिन्न भिन्न और अत्यंत विचित्र देखा। मैं अगणित ब्रह्मांडों में फिरा, पर प्रभु श्री रामचंद्र जी को मैंने दूसरी तरह का नहीं देखा। सोई शिशुपन, सोई शोभा, सोई कृपाल रघुवीर, भुवन भुवन देखत फिरऊं प्रेरित मोह समीर। सर्वत्र वही शिशुपन, वही शोभा, वही कृपालु रघुवीर। इस प्रकार मोहरूपी पवन की प्रेरणा से मैं भुवन भुवन में देखता फिरता था। भ्रमित मोहि ब्रह्मांड अनेका, बीति बनो कल्प सत एका। फिरत फिरत निज आश्रम आयऊ, तह पुनि रही कछु गाल काल गवायऊ। अनेकों ब्रह्मांडों में भटकते मुझे मानो एक सौ कल्प बीत गए। फिरता फिरता मैं अपने आश्रम में आया और कुछ काल वहाँ रहकर बिताया।
निज प्रभु जन्म अवध सुनि पायऊ, निर्बद प्रेम हर्षि उठ धायऊ। देखो जन्म महोत्सव जाई, देख विधि प्रथम कहाँ मैं गाई। फिर जब अपने प्रभु का अवधपुरी में जन्म अवतार सुन पाया, तब प्रेम से परिपूर्ण होकर मैं हर्ष पूर्वक उठ दौड़ा। जाकर मैंने जन्म महोत्सव देखा, जिस प्रकार मैं पहले वर्णन कर चुका हूँ। राम उदर देखो जग नाना, देखत बनई ना जाई बखाना। तह पुनि देखो राम सुजाना, मायापति कृपाल भगवाना। श्री रामचंद्र जी के पेट में मैंने बहुत से जगत देखे जो देखते ही बनते थे, वर्णन नहीं किए जा सकते। वहाँ फिर मैंने सुजान माया के स्वामी कृपालु भगवान श्री राम जी को देखा। करऊ विचार बहुरी बहुरी, मोह कलील व्यापित मति मोरी। उभय घड़ी मैं मैं सब देखा, भयउ भ्रमित मन मोह विशेषा। मैं बार बार विचार करता था, मेरी बुद्धि मोह रूपी कीचड़ से व्याप्त थी। यह सब मैंने दो ही घड़ी में देखा। मन में विशेष मोह होने पर भी मैं भ्रमित हो गया। देखी कृपाल विकल मोही, बिहसे तब रघुवीर, बिहसत ही मुख बाहिर आयऊ, सुनु मति धीर। मुझे व्याकुल देखकर तब कृपालु श्री रघुवीर हंस दिए। हे धीर बुद्धि गरुड़ जी सुनिए, उनके हंसते ही मैं मुख से बाहर आ गया। सोई लरिकाई मोसन करन लगे पुनि राम, कोटि भांति समझावऊ मनु न लई विश्राम। श्री रामचंद्र जी मेरे साथ फिर वही लड़कपन करने लगे। मैं करोड़ों प्रकार से मन को समझाता था, पर वह शांति नहीं पाता था। देख चरित यह सो प्रभुताई, समुझत दे दशा बिसराई। धरनी परे मुख आव न बाता, त्राही त्राही आरत जन त्राता। यह बाल चरित्र देखकर और पेट के अंदर देखी हुई उस प्रभुता का स्मरण कर मैं शरीर की सुध भूल गया और हे आर्तजनों के रक्षक, रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए पुकारता हुआ पृथ्वी पर गिर पड़ा। मुझसे बात नहीं निकलती थी। प्रेमाकुल प्रभु मोहि बिलोकी, निज माया प्रभुता तब रोकी। कर सरोज प्रभु रमम सिर धरेउ, दीन दयाल सकल दुख हरेउ। तदंतर प्रभु ने मुझे प्रेम विवल देखकर अपनी माया की प्रभुता प्रभाव को रोक लिया। प्रभु ने अपना कर कमल मेरे सिर पर रखा। दीन दयालु ने मेरा संपूर्ण दुख हर लिया।
कीन राम मोहि विगत विमोहा, सेवक सुख कृपा संदोहा। प्रभुता प्रथम विचार विचारी, मन मह होई हर्ष अति भारी। सेवकों को सुख देने वाले कृपा के समूह, कृपा में श्री राम जी ने मुझे मोह से सर्वथा रहित कर दिया। उनकी पहले वाली प्रभुता को विचार विचार कर, याद कर करके मेरे मन में बड़ा भारी हर्ष हुआ। भगत बछलता प्रभु कह दे की उपजी मम और प्रीति विशेषी। सजल नयन पुलकित कर जोरी, किने बहु विधि विनय बहोरी। प्रभु की भक्त वसलता देखकर मेरे हृदय में बहुत ही प्रेम उत्पन्न हुआ। फिर मैंने आनंद से नेत्रों में जल भरकर पुलकित होकर और हाथ जोड़कर बहुत प्रकार से विनती की। सुनी सब प्रेम मम बानी, देख दीन निज दास। वचन सुखद गंभीर मृदु बोले रमा निवास। मेरी प्रेम युक्त वाणी सुनकर और अपने दास को दीन देखकर रमा निवास श्री राम जी सुखदायक गंभीर और कोमल वाणी बोले, काक भुसुंडी मानुबर अति प्रसन्न मोहि जानी, आनी मादिक सिद्धि अपर रिधि मोक्षस सकल सुख खानी। हे काकभुसुंडी, तू मुझे अत्यंत प्रसन्न जानकर वर मांग। अनिमा आदि अष्ट सिद्धियाँ, दूसरी सिद्धियाँ तथा संपूर्ण सुखों की खान मोक्ष। ज्ञान विवेक वृत्ति विज्ञाना, मुनि दुर्लभ गुण जे जग नाना। आज देव सब संशय नाही, मागुज दोही भाव मन माही। ज्ञान विवेक वैराग्य विज्ञान तत्व ज्ञान और वे अनेकों गुण जो जगत में मुनियों के लिए दुर्लभ हैं, और ये सब मैं आज तुझे दूँगा, इसमें संदेह नहीं, जो तेरे मन भावे सो मांग ले। सुनी प्रभु वचन अधिक अनुरागे, मन अनुमान करन तब लागे। प्रभु कह then सकल सुख सही, भगति आपनी then न कही। प्रभु के वचन सुनकर मैं बहुत ही प्रेम में भर गया। तब मन में अनुमान करने लगा कि प्रभु ने सब सुखों की देने की बात कही, यह तो सत्य है, पर अपनी भक्ति देने की बात नहीं कही। भक्तिहीन गुण सब सुख ऐसे, लवन बिना बहु व्यंजन जैसे। भजनहीन सुख कवने काजा, अस विचारी बोले उखग राजा। भक्ति से रहित सब गुण और सब सुख वैसे ही फीके हैं जैसे नमक के बिना बहुत प्रकार के भोजन के पदार्थ। भजन से रहित सुख किस काम के, हे पक्षीराज, ऐसा विचार कर मैं बोला।
जो प्रभु होई प्रसन्न वर देहु, मोह पर करहु कृपा अरुनेहु। मन भावत वर बागहु स्वामी, तुम्हें उदार और अंतर जामी। हे प्रभु, यदि आप प्रसन्न होकर मुझे वर देते हैं और मुझ पर कृपा और स्नेह करते हैं तो हे स्वामी, मैं अपना मन भाया वर माँगता हूँ। आप उदार हैं और हृदय के भीतर की जानने वाले हैं। अविरल भक्ति विशुद्ध तब श्रुति पुराण जो गाव, जेही खोजत जोगीस मुनि प्रभु प्रसाद को पाव। आपकी जिस अविरल प्रगाढ़ एवं विशुद्ध अनय निष्काम भक्ति को श्रुति और पुराण गाते हैं, जिसे योगीश्वर मुनि खोजते हैं और प्रभु की कृपा से कोई विरला ही जिसे पाता है। तो आज का पाठ यहीं पर पूर्ण करती हूँ और कल फिर मिलेंगे। तब तक आप मेरा चैनल अवश्य सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और परिवार और मित्रगणों को भी कहिए कि आप भी सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि ये एक शुभ कार्य है। और तो कल फिर मिलते हैं एक नए पाठ में, एक नई उमंग, एक नई तरंग के साथ। तब तक के लिए जय सिया राम। कहिए श्री सियापति रामचंद्र जी की जय।